नमस्कार में हुम अमदासिफ और आप देख रहे हैं इसके नई नियूज इस वक्त के सबसे बड़ी ख़वर से शुरू कर रहे हैं लखनों में मायावती ने एहम बैठट बुलाई है यूपी के निकाय चुनाब समेद कई मुद्धों पर चर्चा करने के लिए लेकिन इस बीच में एक सवाल ये भी है कि क्या आजम खान से मुलकात करेंगे क्या उन से मिलने के लिए जाएंगे क्या उन्हें भी जो है आमंतरित किया चाएगा और ये ऐसा सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जब आजम खान जेल में थे तो उगमाया वती उन पर खुम महरवान हो रही थे और इनकी जग़ा पे पार्टी के कोई भी अगर सुप्रीमों होती है तो शायद वो भी ऐसा ही करते है क्योंकि कोई नहीं चाहता कि यूपी की सियासत में यूपी की राजिनीती में आजम खान जैसे नहीं था नाज है चली पहले बताते हैं कि दरसल जो मामला है वो क्या है उतर प्रदेश में इस साल होने वाले निकाई चुनाप के लिए सभी पार्टियों ने तैयारियां शुरू कर दी है इस बिच खबर ये है कि अगर निकाई चुनाप को लेकर बहुजन समाजबादी पार्टी नई रणनीती बनाएंगी इसे लेकर बहुजन समाजबादी पार्टी मुख्या और पुर्व सियम मायवती ने मन्थन करने के लिए लखनों में पार्टी पदादी कारियों की एक एहम बैठक बुलाई है बस पाध्यक्ष मायवती ने ये बैठक 27 और 28 माई को बुलाई है अब सवाल ये है कि बैठक से पहले दिन मायवती मुख्य जोन प्रभारियों और दूसरे दिन जिलादी कारियों के साथ बैठक करेंगे पता देंगे हाल ही में हुए विधान सभा चुनाब में पार्टी को करारी हार मिली थी मायावती अबवपाठी को मजबूत बनाने की लगतार कोशिश कर रही है इसके लिए लगतार विचार विमर्श कर रही है इस बैठक में पतादिकारी को जिम्मेदारी सौंपी चुआएगी इसमें 24 में होने वाले लोग सफाचुनाप की रणनीती पर भी चर्चा की जा सकती है और इन सबसे अलग अगर देखा जाए तो जिस तरीके से तमाम पाटियां आजम खान को लेकर चर्चा कर रहे हैं तो लोगों की निगाएं इस बात पे हैं क्या अज कुछ अपने पदा दिकारी हो या फिर अपने जानकारों से आजम खान को लेकर कुछ कहेंगी क्या इस वक्त आजम खान लोग जानते हैं कि निग चल रहे हैं कि अनके नाराजगीों का फायदा क्या माया वती उठाप आँगी ये एक बड़ा सवाल है आम दासिफ की रिपोर्ट इस पिने नियूस